StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable।
Hello everyone, welcome to StudyIQ. So friends, हम gc leong की सीरीज स्टार्ट कर चुके हैं। आपको पता है कि पेपर आपका जो, अ, that is chapter 1 का पार्ट 1 जो है वो हमने पहले ही कवर कर चुके हैं। अब ये जो डिस्कशन होगी हमारी वो होगी चैप्टर 1 के पार्ट 2 की। जी हाँ, हम बात करने वाले हैं चैप्टर 1 के पार्ट 2 की। तो चलिए हमारे डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। जो आपका चैप्टर 1 का पार्ट 2 है वो हमें स्टार्ट करना है आपके Shape of the Earth से। वैसे तो आपको भी कभी-कभी स्ट्रेंज लगता होगा जब हम Shape of the Earth की बात करते हैं कि सर कैसी बात कर रहे हैं, अर्थ तो फ्लैट ही होना चाहिए, एक तरीके से तो नजर आता है, क्योंकि जैसे हम खड़े रहते हैं तो कभी लगता है कि हाँ डेफिनेटली एक फ्लैट सरफेस एरिया है। तो यही आर्ग्यूमेंट आपके ज्योग्राफर के बीच में भी रहा करता था जब ज्योग्राफर बात करते थे कि अर्थ फ्लैट होगी या अर्थ है राउंड इन शेप है। और ऐसे काफी सारे एविडेंसेस जो है वो प्रेजेंट किए गए जो ये बताते हैं कि अर्थ आपका क्या है, फ्लैट इन शेप है या राउंड इन शेप है, क्योंकि काफी कॉम्प्रिहेंसिव डिस्कशन इसके ऊपर चला था। और जो आपके ज्योग्राफर्स थे, जो सेलर्स थे, उन्होंने भी काफी सारे एविडेंसेस जो प्रेजेंट किए जो फाइनली आपको बताते हैं कि अर्थ की एग्जैक्ट शेप कैसी थी। वैसे तो आज आप जानते ही हो कि अर्थ क्या है, परफेक्ट स्फेरिकल शेप में नहीं है, बट स्टिल लिटिल बिट हम कह सकते हैं कि ये स्फेरिकल इन नेचर ही है। तो ऐसे क्या-क्या एविडेंसेस हैं मेरे पास जो ये बताते हैं कि अर्थ का नेचर जो है वो फ्लैट नहीं है। तो right there I get to know, सबसे पहला जो आपका एविडेंस होता है वो होता है सरकम नेविगेशन। ठीक है, सबसे पहला जो एविडेंस होगा वो होगा आपका सरकम नेविगेशन। सरकम नेविगेशन की अगर मैं बात करता हूं तो if you will look upon, तो सरकम नेविगेशन का मतलब होता है मैं अर्थ के सराउंडिंग एरिया के अंदर पूरा चक्कर काट के पूरा कंप्लीट सर्कल जो है वो पूरा करता हूं। तो यहाँ पे देखोगे आप कि अगर मैं शिप से जा रहा हूं और अगर अर्थ फ्लैट होता तो कहीं तो ऐसा पॉइंट आता ना जिसके बाद कि आपका शिप क्या हो जाता, नीचे गिर जाता। लेकिन आई गेट टू नो कि जब आपके सेलर्स पूरे अर्थ का अपना सर्कल पूरा किया तो दे गेट टू नो कि वो कहीं पे भी ऐसा कुछ नहीं हुआ। सबसे पहले जो बंदा था that was Ferdinand Magellan, इन्होंने अपना सर्कल जो है अराउंड फिफ्टीन नाइनटीन के अंदर, 1519 से 1522 में इन्होंने पूरा सरकम पोलर अर्थ को सरकम किया था, सरकम नेविगेशन किया। And we get to know कि इन्होंने पूरा जब सर्कल किया तो डेफिनेटली कहीं पे भी उनको ऐसा नहीं मिला कि this is the end of the earth और यहाँ के बाद में आपका कुछ भी नजर नहीं आता है। दूसरा एक इंपॉर्टेंट एविडेंस ये भी है सर्कुलर हॉरिजॉन। हॉरिजॉन की अगर बात करोगे तो if you will look at this figure, तो यहाँ पे मुझे पता लगता है कि जब भी मैं सामने देखता हूं एक ऐसा पॉइंट मुझे नजर आता है जो आपका नजर आएगा आसमान और आपकी जो ओशन सरफेस है या फिर आपकी जमीन है वो किसी पॉइंट पे मिलती हुई नजर आएगी। और मुझे हमेशा ये दिखता है कि ये कैसा नजर आता है आपका, ये सर्कुलर इन शेप नजर आता है। मतलब ये मुझे बिल्कुल स्ट्रेट नजर नहीं आता कि this is a straight line, ये मुझे नजर आता है कि ये क्या है आपका सर्कुलर इन शेप है। और अगर ये सर्कुलर इन शेप है तो डेफिनेटली मैं ये बोल सकता हूँ कि अर्थ की शेप भी क्या रही होगी, कुछ कुछ स्फेरिकल नेचर के अंदर ही रही होगी। तीसरा एविडेंस आता है शिप की visibility, the visibility of the ships. तो शिप की विजिबिलिटी की जब मैं बात करता हूं तो अगर आप एक पॉइंट पे खड़े हैं।
तो आपको क्या लगेगा? When you will look at the ship, तो आप सोच के देखो अगर अर्थ फ्लैट होता तो डेफिनेटली कुछ ऐसी सिचुएशन होती ना, अगर अर्थ आपका फ्लैट होता कुछ ऐसी सिचुएशन होती कि कोई भी शिप आता वो कंप्लीट शिप आपको दिख जाता, ठीक है, आप यहाँ खड़े होते आपको कंप्लीट शिप नजर आता। लेकिन अब क्या होता है, earth is in this shape, इसलिए जब आप यहाँ खड़े होते हो तो you get to know कि जब आपका शिप आ रहा होता है तो आपको सबसे पहले इसका टॉप पॉइंट जो डेक पॉइंट है वही नजर आता है, कंप्लीट शिप एकदम से नजर नहीं आता। इसका मतलब क्या होगा, अर्थ जो है वो आपका प्रूफ होता है कि क्या है आपके लिटिल बिट स्फेरिकल शेप में है, स्ट्रेट फॉरवर्ड शेप में नहीं है। नेक्स्ट मुझे पता लगता है सनसेट और सनराइज की भी मैं कंपैरिजन कर सकता हूं। तो राइट here ships की विजिबिलिटी के अलावा मैं कंपैरिजन करता हूं सनराइज और सनसेट का। सनराइज और सनसेट से क्या मतलब है? देखिए सनराइज और सनसेट की जब मैं कंपैरिजन करता हूं तो मुझे पता लगता है कि दिन में आपकी जो सनलाइट है वो काफी स्ट्रोंग हो जाती है, लेकिन नाइट टाइम पे जब सनलाइट की मैं बात करता हूं तो वो काफी वीक रहती है। नाइट मतलब इवनिंग या मॉर्निंग आवर्स की, मतलब सनराइज या सनसेट के टाइम पे। तो if you will look at this figure, तो यहाँ पे देखो एग्जैक्टली क्या हो रहा है आपका कि सन से जो लाइट आती है आपका, क्योंकि अर्थ फ्लैट नहीं है, दैट्स वाई हमें अलग-अलग टाइम के ऊपर आपकी सनलाइट मिलती है। इस एरिया में सनलाइट मिल रही हो तो डेफिनेटली इस एरिया में नहीं मिल रही होगी। अगर अर्थ फ्लैट होती तो या तो आपके पूरे सरफेस पे ही सनलाइट मिलती या फिर किसी भी सरफेस पे नहीं मिल पाती। तो ये जो टाइम का डिफरेंस मुझे नजर आ रहा है कि सम टाइम हम सनसेट या सनराइज देखते हैं तो दूसरी कंट्री के अंदर कुछ और चल रहा होता है, एट डिफरेंट लैटिट्यूड कुछ और चल रहा होता है। तो मतलब यहाँ पे डिफरेंस नजर आता है कि एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट अगर स्ट्रेट होती, सरफेस बिल्कुल फ्लैट होता, तो डेफिनेटली हम सबको सनलाइट एक साथ सनराइज होता और एक ही साथ सनसेट होता। तो ये भी प्रूव करता है कि आप अर्थ जो है वो स्फेरिकल ना हो, बेसिकली स्फेरिकल होके स्ट्रेट नहीं है, और परफेक्ट तो स्फेरिकल नहीं है, हालाँकि जियोइड शेप है, बट सर्टेनली स्ट्रेट तो बिल्कुल भी नहीं है, जो कि सर्टेनली हमारा नजर आता है कि हाँ जेन्युइनली तो हम देखते हैं तो हमें पता है कि हम फ्लैट सरफेस पे हैं तो हो सकता है फ्लैट हो। इसके अलावा एक और एविडेंस था लूनर इक्लिप्स। ये क्या बताते हैं, देखो यहाँ पे क्या होता है लूनर इक्लिप्स के अंदर, जब इक्लिप्स फॉर्मेशन होता है तो आपकी कुछ ऐसी सिचुएशन होती है, लेट्स से कि here is sun, here we have earth and here we have moon. तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा, obviously the shadow of earth is going to fall on the moon. Moon के ऊपर अर्थ की shadow will be there. If earth is going to be straight, a flat, flat surface, then definitely the shadow must be a straight condition, but the shadow is looking circular. What does it mean? It simply means कि अर्थ क्या है आपका, स्फेरिकल इन नेचर है, राउंड इन शेप है, इसीलिए इनकी जो शेडो है जो आपको मून के ऊपर नजर आती है डेफिनेटली वो एक स्ट्रेट शेडो ना हो कि कुछ आपकी कर्व शेडो होती है। कर्व शेडो का सिंपली मीन्स है कि आपका क्या होगा, ये पार्ट, ये आपका पार्ट जो है वो स्फेरिकल इन नेचर है, वो आपका पार्ट स्ट्रेट लाइन नहीं है डेफिनेटली।
इसके अलावा मैं बात कर सकता हूं आपके प्लेनेटरी बॉडीज के बारे में। अगर प्लेनेटरी बॉडीज को भी हम देखें तो आपने देखा था प्रीवियस पार्ट के अंदर, पार्ट वन के अंदर भी मैंने आपको दिखाया था कि जब हम प्लेनेटरी बॉडीज के ऊपर फोकस कर रहे थे तो हमें पता लगा कि प्लेनेटरी बॉडीज जो है आपकी वो क्या है, स्फेरिकल शेप है। आप मून को देखो, आप मार्स की तरफ देखो, मतलब हर प्लेनेटरी बॉडी को जब हम देखते हैं तो we get to know कि those planetary bodies are circular in nature. और अगर प्लेनेटरी बॉडी सर्कुलर होंगी तो डेफिनेटली आप यहाँ पे देख सकते हैं, चाहे आप मून को देखेंगे, आप सन को देखते हैं, आप अर्थ को देखते हैं, आप मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स, किसी के ऊपर भी प्लेनेटरी बॉडी पे आप फोकस करेंगे तो we get to know कि all are spherical in shape. और अगर ऐसा है तो definitely how we can claim कि अर्थ इनके साथ में सिमिलरिटी शो नहीं करेगी और अर्थ का पैटर्न कुछ और देखने को मिलेगा। It is nearly impossible, ऐसा होना लगभग क्या है, नामुमकिन है। तो इसलिए अर्थ भी क्या होगी आपका, स्फेरिकल इन शेप नजर आती है। नेक्स्ट एविडेंस मेरे पास होता है कि आपका driving poles over the level of the ground. आप यहां पे देखेंगे तो if you will look at this carefully then what you will found. आप यहां देखो, अगर मान लो मेरे पास पोल है, काफी सारे पोल्स हैं मेरे पास और सेम हाइट के पोल्स हैं, तो अगर मैं इनको यहाँ पे सिचुएट करता हूं इन पोल्स को, ठीक है, सेम हाइट के पोल्स हैं, मैं यहाँ यहाँ पे सिचुएट कर रहा हूं, तो डेफिनेटली क्या देखने को मिला, क्या आपको लगता है सबका लेवल सेम होगा? जी नहीं, इनका लेवल जो है इधर की तरफ रिड्यूस होता है, उधर की तरफ लेवल बढ़ता हुआ नजर आता है। लेकिन अगर अर्थ स्ट्रीट लाइन पे होती तो मुझे क्या नजर आता, तो फिर तो मुझे पता लगता ना कि लेवल तो सबका ही सेम होना चाहिए था, ये जो आपका लेवल है ये तो सबका स्ट्रेट होना चाहिए था, क्योंकि अर्थ स्फेरिकल है इसलिए मुझे पता लगता है कि ये जो लेवल है वो चेंज होता चला जाता है, क्योंकि अर्थ धीरे धीरे क्या होती है आपका टिल्ट हो रही है। तो we get to know कि after travelling one mile I get to know कि लगभग एट इंच का जो हाइट में डिफरेंस आ जाता है, हाइट में जो डिफरेंस एट इंच का डिफरेंस बाय ट्रैवलिंग वन माइल जो आ रहा है, that is only because कि earth is round in shape, it is not something which is straight line. And the most important evidence is, do you know the aerial photographs? क्योंकि आज तो हम स्पेस में भी जा सकते हैं, आज साइंस इतना डेवलप हो चुका कि people are going in space and we have <clears throat> we have the photographs जहां पे नजर आता है कि अर्थ जो है आपका वो स्फेरिकल इन शेप है, राउंड इन शेप है, अर्थ जो है वो स्ट्रेट लाइन नजर नहीं आती है। तो अर्थ अगर स्ट्रेट लाइन नहीं है तो I can directly से कि ये सारे एविडेंसेस इन टोटली प्रूव करते हैं कि earth is not something which is straight but earth is something which is spherical in nature. Earth is something which is spherical in nature. So right there ये कुछ एविडेंस हुए। अब सवाल आता है कि अर्थ फिर मूव कैसे करती है, राइट भाई, क्योंकि हमने फर्स्ट पार्ट में गैलेक्सी के बारे में जाना, हमने सब सोलर सिस्टम के बारे में जान लिया था, अब हमारी अर्थ के बारे में भी हमने देखा कि अर्थ जो है वो फाइनली प्रूव हुआ कि अर्थ की जो शेप है वो स्ट्रेट ना होके, आपकी फ्लैट ना होके किस टाइप का है, स्फेरिकल इन शेप है। तो अब सवाल आता है कि क्या अर्थ स्टेशनरी है या फिर अर्थ मूव करती है।
देखो जनरल आर्ग्यूमेंट की अगर मैं बात करूं तो हम कुछ ऐसे ही बात करते हैं कि सनसेट हुआ है, सनराइज हुआ है, इससे तो यही नजर आ रहा है कि हम अपनी जगह पे स्टेशनरी हैं, लेकिन सन ही बार-बार क्या करता है, अपनी पोजीशन को चेंज कर रहा है। बट सर्टेनली आप एक एग्जाम्पल को समझेंगे तो आपको शायद बहुत सारी चीजों पे क्लैरिटी आ जाएगी। वो चीजें क्या हैं, वो एग्जाम्पल क्या है? एग्जाम्पल ये है कि if you will look, if you will look over the window of a train, moving train, तो you will found कि आपके ट्रीज जो हैं वो रोटेट होते हैं, आपके जो हाउसेज हैं वो चलते हुए नजर आते हैं। आपको लगता है कि आप स्टेशनरी हैं, बाकी सब चीजें घूम रही हैं। तो ये भी कुछ वैसा ही है कि जब हम अर्थ के ऊपर हैं तो हमें नजर आता है कि सनसेट और सनराइज हो रहा होता है, अपेरेंटली एक्चुअली ये हो रहा है, लेकिन एग्जैक्टली तो हमारी ही पोजीशन बार-बार क्या होती रहती है, चेंज होती रहती है। दैट्स वाई हमें सनसेट या सनराइज नजर आता है। And that's why this is the amazing thing कि ये अर्थ का जो है मूवमेंट होता है। अब earth is having two kind of motion, one is rotation, another is revolution. तो सवाल आएगा कि सर रोटेशन क्या होता है? तो rotation is something like this. अगर आपका एक स्ट्रेट फॉरवर्ड एक्सिस के ऊपर कुछ सर्कुलेटरी मोशन हो रहा है तो वो क्या कहलाता है आपका? रोटेशन कहलाता है। तो फिर रिवोल्यूशन क्या होगा? रिवोल्यूशन कुछ ऐसा होगा कि सन को सेंटर मान के जब आपकी अर्थ घूम रही होती है उसके सराउंडिंग में तो वो आपका रिवोल्यूशन कहलाता है। तो मतलब अर्थ के दो मोशन हो गए, अर्थ आपका रोटेट भी करती है और अर्थ आपका सन के सराउंडिंग एरियाज के अंदर रिवॉल्व भी करती है। तो डेफिनेटली दो पेयर देखने को मिले। अब मुझे एक चीज बताइए सोच के कि जो अर्थ का अपनी एक्सिस पे घूमना है, जो अर्थ का अपने एक्सिस के ऊपर मोशन है, वो तो आप भी मानते हो ना बहुत छोटा सा होगा, वो तो काफी बड़ा नहीं होने वाला। तो definitely it take very small time for the earth to rotate, और अर्थ के रोटेशन के अंदर आपका पता लगता है कि that is only taking 24 hours, 24 घंटे में अर्थ अपना रोटेशन, लगभग 24 घंटे में अर्थ अपना रोटेशन पूरा कर लेती है। And we get to know by this time कि इससे ही प्रोसेस से क्या होता है आपका डे और नाइट की फॉर्मेशन होती है, कि आपके जो रोटेशन सिस्टम नजर आता है उसी से आपका क्या होता है, डे और नाइट की फॉर्मेशन होती है। अब आपको एक चीज तो नजर आ रही होगी कि सर डे और नाइट की फॉर्मेशन तो आपने बता दिया, दैट इज ओके, लेकिन ऐसा कैसे पॉसिबल है कि day and night length use to be unequal, right? काफी बार हम ऐसा देखते हैं कि नाइट की जो लेंथ है और जो डे की लेंथ है वो आपकी इक्वल नहीं होती। इट इज नॉट समथिंग कि 12 घंटे दिन होगा और 12 घंटे ही रात होगा, लेकिन सम टाइम वी फाउंड कि इक्वल भी होता है, सम टाइम वी फाउंड कि इनइक्वलिटी भी होती है। सम टाइम डे बड़ा होता है, नाइट छोटी होती है, सम टाइम नाइट बड़ी होती है और डे छोटा होता है। तो इसका क्या कारण है? I think it is also a typical question. इसका आंसर मैं जस्ट थोड़ी सी देर में आपको दूंगा कि एग्जैक्टली ये क्या रीजन है जिसकी वजह से ये रोटेशन जो है आपका वो डे और नाइट को बराबर नहीं रख पाता। But now we can come to revolution as well. Now what is revolution? When it comes to revolution तो हम ये बात कर सकते हैं अर्थ का सन को सेंटर मान के जो सर्कुलेटरी मोशन होता है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम रिवोल्यूशन बोलते हैं। अब अर्थ का सन को सेंटर मान के जो आपका मोशन हो रहा है उससे क्या होता है, उसी के टिल्टेशन की वजह से आपके क्या होते हैं, वेरिंग डे और नाइट। ठीक है।
Varying length of day and night देखने को मिलता है। इसलिए क्या होता है आपका, जब अर्थ ऐसे घूम रही होती है और क्योंकि वो टिल्टेड एक्सिस के ऊपर घूम रही होती है तो आपका आर्कटिक रीजन में सन टाइम ऐसा होता है कि सनसेट होता ही नहीं है। If you want to look upon तो आप यहाँ पे देख सकते हो इस चीज को कि अगर अर्थ की सिचुएशन ऐसी होगी और जब अर्थ अपना मोशन करना शुरू करेगी तो अर्थ क्या हो जाएगी, लिटिल टिल्टेड होगी। अब टिल्टेड होके ये रिवॉल्व करती है तो डेफिनेटली कुछ एरियाज ऐसे होंगे ना जिनके पास में हमेशा सनलाइट रहेगी और वही सनलाइट क्या करती है आपका डे और नाइट की लेंथ। इसलिए आर्कटिक को बोलते हैं हम the land of midnight sun, क्योंकि आधी रात को भी उनके पास क्या देखने को मिलता है, सन जो है आराम से देखने को मिल जाता है। अब इसके अंदर एक और चीज नजर आती है कि अगर आप मिड डे सन के ऊपर फोकस करेंगे तो उस केस में मुझे पता लगता है कि आपकी एल्टीट्यूड जो है मिड डे सन के अंदर फोकस करेंगे तो मैक्सिमम अमाउंट में एनर्जी जो है मुझे मिड डे सन के अंदर नजर आती है। कारण उसका क्या है, कारण सिंपल है, क्योंकि आपकी जो एंगल है, रेज का जो एंगल है वो काफी स्ट्रेट फॉरवर्ड हो जाता है और इसी बेसिस पे रिवोल्यूशन जो आपका हुआ है इसी बेसिस पे आपके क्या होते हैं, सीजन भी चेंज हो जाते हैं। तो राइट देयर ये जो पार्ट है आपका varying day and light, revolution तो हुआ, सीजन के साथ चेंज हुआ, लेकिन इसका रोटेशन का एक्सिस भी क्या है, टिल्टेड है। तो इन टोटल ये अकाउंटेबिलिटी आपको शो करती है कि how it is getting change with time, कि समय के साथ ही कैसे बदलती जा रही है। अब चीज नजर आती है, देखो आपने काफी बार देखा होगा कि जब आप सुबह सुबह घूमने निकलते हो या फिर आप शाम को जब पार्क में टहलने निकलते हो तो आपने देखा होगा कि बड़ी थोड़ा सा सनराइज हुआ और उसके बाद में धीरे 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 अंधेरा जो है वो हटता चला जाता है और देन आपकी अचानक से एक अच्छी लाइट जो है वो देखने को मिल जाती है। जी हाँ माय डियर फ्रेंड्स, इस टाइम को, इस ड्यूरेशन को, इस एंजॉयमेंट को हम कुछ नाम देना चाहेंगे। दो नाम होते हैं, एक होता है डॉन, एक होता है ट्विलाइट। तो मतलब क्या हुआ, जब आपका सनराइज होता है उससे जब तक फुल सन डे लाइट ना आ जाए, राइट, जब आपका सनराइज हुआ, let's say sunrise can be, अब अगर विंटर का टाइम की अगर मैं बात कर रहा हूं तो विंटर के टाइम पे the sunrise can be about we can say 6 AM और we can say 5:30 AM, but still sunrise के बाद में और आपके फुल डे लाइट के बीच का जो ड्यूरेशन होता है उसको हम डॉन के नाम से जानते हैं। And when it comes to twilight then it is जब सनसेट होता है उससे और जब तक फुल डार्कनेस ना हो जाए उसके बीच का जो ड्यूरेशन होता है वो ट्वाइलाइट के नाम से जाना जाता है। इसलिए ये दो इंपॉर्टेंट फिनोमिना है और शायद आपके एग्जाम के अंदर पूछे जा सकते हैं, तो डेफिनेटली आपको इसको थोड़ा सा माइंड में रखना चाहिए। तो अगर आप भूल गए तो क्या होगा, भूल गए तो ये होगा कि डी से जो वर्ड स्टार्ट होगा वो कहीं ना कहीं आपकी डे की शुरुआत कर रहा है, डे की शुरुआत करेगा तो डेफिनेटली मैं कह सकता हूं कि सनराइज से लेके फुल डे लाइट तक का जो पीरियड होगा वो मेरे पास डॉन की कहलाएगा। और अगर ट्विलाइट होगा तो वो टोटली अपोजिट होगा, क्योंकि आपको रात को लाइट जलानी पड़ेगी, तो डेफिनेटली सनसेट से कंप्लीट डार्कनेस तक का पीरियड ये कहलाएगा।
अब एक इंपॉर्टेंट पार्ट आता है कि अगर मान लो आप मुझसे मिलना चाहते हैं तो अर्थ के मैं किस कोने में हूं आपको कैसे पता लगेगा? जी हाँ, मैं फोन करूंगा, आपको व्हाट्सएप पे लोकेशन भेजूंगा और आपको आराम से पता लग जाएगा कि सर आप देश के इस कोने में हैं और हम आपसे मिलने आ जाएंगे। लेकिन ये तो बड़ी आसान हो गया, बट आप ये बताइए कि वो फोन जो आपको लोकेशन बता रहा है वो भी तो किसी तरीके से बता रहा होगा कि ये ये मेरे एक्सेस या ये मेरे कोऑर्डिनेट हैं जिसके थ्रू मैं अपने आप को ट्रैक कर सकता हूँ। जी हाँ, इसी लोकेशन को आइडेंटिफाई करने के लिए हम अर्थ के ऊपर कुछ इमेजिनरी लाइंस बनाते हैं ताकि उन इमेजिनरी लाइन से हम एक दूसरे की लोकेशन को आराम से एग्जैक्टली ट्रैक कर सकें and we get to know कि एक पर्सन जो है यहाँ पे अवेलेबिलिटी अभी शो कर रहा है। तो अगर मैं अवेलेबिलिटी देखना चाहता हूं तो मुझे पता लगता है कि दो चीजें आती हैं, एक तो आता है आपका लैटिट्यूड पार्ट। लैटिट्यूड वैसे तो वर्ड से ही आपको समझ आ रहा होगा, कुछ ऐसी चीजें जो आपका क्या होंगी लैटिट्यूड पार्ट में होंगी, मतलब वो क्या होंगी अर्थ के इक्वेटर पार्ट के पैरेलल होंगी। एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं बताता हूं आपको, Latitudes are also named as parallels. ठीक है, सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज क्या, latitudes are also named as parallels. Why parallels? क्योंकि पैरेलल इसलिए बोला जाता है कि because these all lines never cut each other. एक पैरेलल लाइन दूसरी लाइन को कभी कट नहीं करती। In the similar way latitude भी एक दूसरे को कभी भी कट नहीं करती है। तो right there I get to know कि जो आपकी ये लाइंस ड्रॉ की गई हैं, हर एक एंगल पे ये लाइन ड्रॉ होती है, आपका अपर 90 डिग्री नॉर्थ से लेके 90 डिग्री साउथ तक हो जाता है, और जो मिड में लाइन होती है उसको हम जीरो डिग्री बोलते हैं। तो मतलब one side 180 degree, back side is also 180 degree, तो टोटल में 360 हो गया। तो ये आपकी लैटिट्यूड 90 डिग्री नॉर्थ और 90 डिग्री साउथ के हिसाब से देखने को मिल जाती है, राइट। और जो ये जीरो डिग्री की लाइन होती है हम इसको इक्वेटर बोलते हैं। इक्वेटर जो है आपका वो सबसे बिगेस्ट या मैं बोलूं लॉन्गेस्ट जो है आपका लैटिट्यूड जो होगा वो कौन होगा, इक्वेटर होगा, राइट। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसकी लॉन्गिट्यूड्स क्या है। लॉन्गिट्यूड्स वो लाइन होती है जो आपके पोल को, नॉर्थ पोल को साउथ पोल से मिलाती है। मतलब नॉर्थ पोल से जाएंगी और साउथ पोल पे जाएंगी तो डेफिनेटली क्या मैं इनको पैरेलल बोल सकता हूँ? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि ये तो पैरेलल है ही नहीं। यहाँ पे जो लाइट, जो लाइंस आपकी नॉर्थ पोल पे मिल रही हैं वो लाइन जाके फिर से साउथ पोल पे भी मीटिंग हो रही है, और पैरेलल तो कभी भी मीट नहीं करते। इफ दे आर मीटिंग तो definitely they are not parallels, हम इनको पैरेलल्स नहीं बोल सकते। हाँ, लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज है। इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट ये है कि भाई यहाँ पे जैसे हमने एक रेफरेंस के लिए इक्वेटर देखा था तो वो तो ठीक है मिडल में समझ आ गया, लेकिन अर्थ क्योंकि स्फेरिकल इन नेचर है और ये जो नॉर्थ से साउथ की मैं लाइनें बनाऊंगा तो मोर और लेस ये तो सिमिलर ही नजर आ रही है। इसलिए ह्यूमन बीइंग ने एक लाइन जो ग्रीनविच मेरिडियन से पास आउट हो रही थी उसको हमने क्या दे दिया, प्राइम मेरिडियन का नाम दे दिया। मतलब ये हमारे लिए प्राइमरी लाइन होगी और इसी के रेफरेंस के अंदर हम क्या बात करेंगे, हम दूसरी लोकेशंस को ट्रैक करने की कोशिश करेंगे। तो मतलब हमने एक रेफरेंस लाइन का कंसिडरेशन किया और ये माय डियर फ्रेंड सारी हाइपोथेटिकल लाइंस है, ये ऐसी कोई लाइन रियल में एग्जिस्ट नहीं करती, वो सिर्फ हमारे कन्वीनियंस के लिए हमने इसको क्या कर लिया, अपने आप से रेफर किया है। तो these lines are named as prime meridian, ये पर्टिकुलर लाइन। और इसके बाद में अलग-अलग आपके लॉन्गिट्यूड्स होंगे जो अलग-अलग एंगल पे ड्रॉ किए होंगे। अब इन लॉन्गिट्यूड्स का काम क्या है? तो if you will look at, तो ये तो आपका हुआ जो ग्रीनविच मेरिडियन से पास होने वाली लाइन है, जिसको कि ग्रीनविच मेरिडियन के नाम से जाना। लेकिन if you will look at this point, तो आपको ये नहीं लग रहा कि ये जो ग्रीनविच मेरिडियन यहाँ ड्रॉ की है सर, ये तो बैक साइड पे भी होगी। डेफिनेटली क्यों नहीं होगा भाई? अगर यहाँ पे ड्रॉ की है तो आपका जो थ्री डायमेंशनल में अगर मैं अर्थ को देखूं तो ये बैक साइड पे भी होना चाहिए। तो if you will look at, तो बैक साइड पे ये जो आपकी लाइन है ये स्ट्रेट फॉरवर्ड ना होके कुछ ऐसी नजर आती है। और ये तो बहुत स्ट्रेंज बात है कि आपने वो लाइन वहां पे स्ट्रेट ड्रॉ कर दी, तो यहाँ पे ये इस तरीके से जिग जैग क्यों ड्रॉ की हुई है, सवाल ये आता है। तो एक्चुअली इस लाइन की कुछ इंपॉर्टेंस है। क्या इंपॉर्टेंस है? इस लाइन की अपनी ही कोई एक अच्छी लेवल की इंपॉर्टेंस है। देखते हैं कि क्या इंपॉर्टेंस है। एग्जैक्टली होता यह है कि जो आपकी लॉन्गिट्यूड्स हैं वो आपके टाइम को डिसाइड करती हैं। जो आपकी लॉन्गिट्यूड्स हैं वो क्या करती हैं, आपके टाइम को डिसाइड करती हैं। सर कैसे करती हैं, अभी दिखाता हूं। देखो अर्थ टोटल में कितना एंगल है, 360 डिग्री का एंगल है। कितने आवर्स के अंदर ट्रेवलिंग हो जाती है, 24 आवर्स के अंदर ट्रेवलिंग हो जाती है। तो अगर मैं इसको मिनट्स में कन्वर्ट करता हूं तो I can multiply it by 60, तो मेरे पास क्या बचता है आपका 1 डिग्री 4 मिनट्स के इक्वल आता है। मतलब 1 डिग्री ट्रैवलिंग मतलब क्या होगा, 4 मिनट्स की ट्रैवलिंग। तो it is make, if we are making it large, तो I can say कि 15 डिग्री ट्रैवल करना मतलब 16 मिनट्स का ट्रैवल करना होगा, ठीक है, मतलब एक घंटे का डिफरेंस। तो अगर एक लॉन्गिट्यूड से, इफ फ्रॉम वन लॉन्गिट्यूड दूसरे लॉन्गिट्यूड पे मैं जा रहा हूं, तो अगर 15 डिग्री का मैंने ट्रेवल इस तरीके से किया तो मेरा 1 आवर का या तो गेन हो जाएगा या मुझे लॉस हो जाएगा। अब आपको भी पता है कि अर्थ का मूवमेंट कहां से कहां तक होता है। अर्थ का मूवमेंट तो वेस्ट से ईस्ट तक ही देखने को मिलता है। अर्थ का जो मूवमेंट होता है वो कहां से कहां तक होता है, वेस्ट से ईस्ट तक रोटेशन होता है। तो अगर मैं अपनी ग्रीनविच मीन टाइम के हिसाब से वेस्ट से ईस्ट पे जा रहा हूं तो डेफिनेटली ईस्ट के अंदर मुझे क्या देखने को मिलेगा, अगर मैं वेस्ट से ईस्ट पे जा रहा हूं तो मुझे पता लगेगा कि I will be advance by 1 hour, क्योंकि 1 आवर से सनराइज हो जाएगा। ईस्ट में जाएंगे, जैसे आप अरुणाचल प्रदेश का एग्जाम्पल लेंगे तो आपको भी पता है अरुणाचल प्रदेश इंडिया का ऐसा स्टेट है जिसमें सबसे पहले सनराइज होता है। तो क्योंकि मैं वेस्ट गुजरात से अपने अरुणाचल प्रदेश गया तो I am ahead 1 hour. अगर वो 15 डिग्री डिस्टेंस पे, हालांकि वो है नहीं, वो 30 डिग्री लॉन्गिट्यूड्स के डिफरेंस पे है, तो हम 2 आवर्स अहेड हो जाते हैं इस तरीके से। लेकिन अगर मैं ईस्ट से वेस्ट आ जाता हूं, मतलब समवन लिविंग इन अरुणाचल प्रदेश, अगर वो गुजरात आ जाएं तो उनको पता लगेगा कि अरुणाचल प्रदेश में तो 5 AM पे सनराइज होता था, वो यहाँ पे 7 AM पे हो रहा है, तो मतलब they are back by 2 hours, तो मतलब यहाँ पे रिटार्ड हो जाएगा टाइम बाय 1 आवर। अगर 15 डिग्री से हुआ 30 डिग्री हुआ तो वो 2 आवर से रिटार्ड होगा। तो यही चीज आपको नजर आती है कि वेस्ट से ईस्ट जाते हुए आपका एडवांस हो जाता है और ईस्ट से वेस्ट जाते हुए आपका क्या हो जाता है, रिटार्ड हो जाता है।
अब इसके चलते सर क्या फर्क पड़ गया? देखो फर्क ये पड़ा कि अगर 15 डिग्री मतलब 6 मिनट होता है, तो अगर मैं बोलूं आपको कि 180 डिग्री, तो 180 डिग्री मतलब 15 को मैं 12 से मल्टीप्लाई करूं तो भी तो 180 डिग्री होगा, नहीं? तो मतलब 12 आवर्स के बाद में 180 डिग्री की लाइन आती है। तो राइट देयर जो आपकी लाइन देखने को मिल रही है ये 180 डिग्री के बाद आती है। 180 डिग्री का मतलब हो गया 12 आवर्स इधर और 12 आवर्स उधर। उसका मतलब ये हुआ कि आपको नहीं लगता इस लाइन को क्रॉस करने के बाद में अगर मैं वेस्ट में जा रहा हूं इस लाइन के या ईस्ट में जा रहा हूं, मेरे पास डेट चेंज हो जानी चाहिए, क्योंकि 12 hours plus 12 hours make 24 hours और 24 आवर्स में तो डेट ऑब्वियस सी बात है बदल ही जाती है। और अगर डेट बदलेगी तो मैं इस लाइन को क्या नाम देता हूं, इंटरनेशनल डेट लाइन। तो अब क्या हुआ, इस लाइन को स्ट्रेट इसलिए नहीं बनाया गया ताकि ये लाइन किसी भी कॉन्टिनेंट से पास ना हो। कितना स्ट्रेंज होता है कि कॉन्टिनेंट से अगर लाइन को हम पास करवा देते तो मुझे पता लगता है इस लाइन के इधर रशिया के इधर वाले पार्ट में डेट कुछ अलग है और इधर वाले पार्ट में कुछ अलग है। तो इसलिए लोगों को इनकन्वीनियंस ना हो, इसलिए क्योंकि हाइपोथेटिकल तो है ही, हमने खुद ड्रॉ की है, ऐसा नेचुरल तो है नहीं, तो ऑटोमेटिक सी बात है हमने इसको क्या कर दिया, जिगजैग बना दिया ताकि इंटरनेशनल डेट लाइन कुछ ऐसे ही देखने को मिले। तो अगर आप इंटरनेशनल डेट लाइन पे ईस्ट से वेस्ट चले जाते हैं तो you will lose a day, और अगर आप इंटरनेशनल डेट लाइन पे वेस्ट से ईस्ट चले जाते हैं तो you will gain a day, क्योंकि इंटरनेशनल डेट लाइन आपके बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में है। दैट्स वाई वो आपके प्राइम मेरिडियन जो है आपका, दैट इज जो आपका ग्रीनविच मेरिडियन है उसके बिल्कुल अपोजिट बिहेव करेगी, because it is exactly behind this. तो यहाँ पे हम क्या कर रहे थे, जब हम ईस्ट में जा रहे हैं इसके तो we are advance by 1 hour, लेकिन अगर इसके ईस्ट में जाएँगे तो we will be back by 1 hour, we will be gaining 1 hour. So this is amazing thing. तो अगर आप यहाँ पे रशिया के अंदर हैं और आप न्यू ईयर पार्टी सेलिब्रेट कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको क्या मिलेगा, आप उधर जाएँगे तो यू विल फाउंड कि मान लो मंडे को आपकी क्या है, न्यू ईयर है, और इधर क्या चल रहा होगा, संडे। आप पूरा मंडे मना के और उधर पहुँच जाओ, अगले दिन संडे आ गया क्योंकि इनका तो संडे है, फिर मंडे आएगा, फिर से आप पार्टी को एंजॉय कर पाएँगे। तो दैट इज देयर. ये चीज आपको नजर आ जाती है। तो मुझे यहाँ से पता लगता है कि yes we use to lose a day, we use to gain a day. Simple concept ये है कि वेस्ट से ईस्ट में मूवमेंट है या ईस्ट से वेस्ट में मूवमेंट है। अगर हम इंटरनेशनल डेट लाइन के ईस्ट से वेस्ट में जाते हैं we will lose a day, और अगर यहाँ से वेस्ट से ईस्ट जाते हैं तो we will gain a day, right. So this is the completion of this chapter, ठीक है? Yes, one more important thing, because this is a Diwali and because Diwali must be energetic for everyone, आज दिवाली का जो गिफ्ट आप लोगों के लिए मेरे पास है and that is there. If you are preparing for geography as an optional paper, तो आपका geography optional का एक batch I am going to start on 14th of November. और क्योंकि दिवाली है तो इसलिए I am giving you a little of affordable price और ज्यादा affordable, although Study IQ is always give affordable education. So right there you can join is only at a 10K आप एडमिशन ले सकते हैं, कपिल लाइव का कोड यूज करेंगे। और अगर आपका ज्योग्राफी ऑप्शनल नहीं है लेकिन पीएसआईआर हिस्ट्री और सोशियो है, और इसके अलावा आप study iq से अगर कॉम्बो पे कोई भी आप बेसिकली कोर्स में एडमिशन लेते हैं तो you can use code Kapil live there, you will be getting the maximum discount over there, right? And yes, if you are looking for the foundation batch, तो आपका क्या होगा, 17.5 के ओनली में आपको फाउंडेशन बैच भी मिल रहा है, there you can join and start your journey. Okay guys, all the very best, मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के अंदर। हाँ, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप कपिल भारद्वाज ऑफिशियल को ज्वाइन कर सकते हैं, और अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो आप कपिल डॉट भारद्वाज 2022 पे मुझे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं। All the very best, take care, bye bye.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।